नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे और मैं हूं शिवानी रौतेला आपके साथ। इंडस्ट्री में 10 साल पूरे कर चुकी एक्ट्रेसेस हुमा कुरैशी और सोनाक्षी सिन्हा की पहली मुद्दे वाली कॉमेडी फिल्म double XL जल्द रिलीज होने वाली है। इसे हेलमेट फेम सतराम रमानी ने डायरेक्ट किया है। वहां उन्होंने कॉन्डम के मुद्दे पे इर्द गिर्द कहानी बनाई थी। अब इस बार फिल्म के जरिए उन्होंने वजनी महिलाओं की Body Shaming के मसले पर टेक लिया है। मीडिया से बातचीत के दौरान उमा और सोनाक्षी ने बताया कि डायरेक्टर को इस फिल्म का आइडिया ही उनके वजन के चलते आया। उन्होंने एक्सेप्ट किया कि वो रियल लाइफ में Body Shaming झेल चुकी हैं। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि इसकी वजह से एक समय उनका आत्मविश्वास भी हिल गया था। सोनाक्षी को कुछ समय पहले एक वजनी प्रोड्यूसर ने वजन तक कम करने को कहा था। इस बारे में बात करते हुए वो कहती हैं, मैं वो फिल्म साइन कर चुकी थी। फिल्म के फ्लोर पर जाने से ठीक 10 दिन पहले मुझसे उस प्रोड्यूसर ने कहा कि अगर आप वेट लूज नहीं करोगे तो हम आपको रिप्लेस कर देंगे। वो भी तब जबकि प्रोड्यूसर मेरे पुराने जानने वाले थे। इसके साथ ही वह खुद बहुत ज्यादा ओवरवेट भी थे। मैं उनके उस रवैये और गट्स को देखकर सरप्राइज हो गई। उन्होंने ऐसा कह दिया। इन सब के बाद मैंने वो फिल्म की, लेकिन मैंने उससे ये जरूर कहा कि ये तो आपने अनएथिकल करवाया है। उमा ने भी प्रोड्यूसर के इस रवैये को इंडस्ट्री की कड़वी हकीकत बताया और कहा, अक्सर हर फिल्म पर एक्ट्रेसेस से कहा जाता है कि आप थोड़ी और पतली हो जाओ। डबल एक्सेस मेरे करियर की पहली ऐसी फिल्म है जिसमें डायरेक्टर ने कहा थोड़ा और मोटे हो जाओ। सोनाक्षी कहती है, मैंने तकरीबन 15 से 17 किलो वेट गेन किया था। उमा ने उस पर कहा, सोनाक्षी ने जितना भी वेट गेन किया था मैंने उससे पूरे 5 किलो ज्यादा वेट गेन किया है। ये अजीब तो है कि खूबसूरती का पैमाना महिलाओं के वजन बन जाता है। दूसरी फिल्म के रिव्यू में किसी ने ये लाइन लिखी थी कि हम हुमा कुरैशी किरदार में प्यारी तो लग रही है, मगर मेन स्ट्रीम हीरोइन बनने के लिहाज से वह 5 किलो ज्यादा मोटी है। वो लाइन मुझे बहुत ज्यादा चुभी। तब तो मैं नहीं थी, मगर वजन ही पैमाना होता है, तो मैं या सोनाक्षी इंडस्ट्री में 10 साल का सफर तय नहीं कर पाते। double XL के ट्रेलर पर उमा के साथ आए साकिब सलीम ने भी जहीर के इस तर्क का सपोर्ट करते हुए कहा, अब ऐसी फिल्म या वेब सीरीज नहीं बनती जहां आप एक जैसा दिख सके, किसी में आप मोटे तो किसी में पतले होते हैं। उमा कहती है कि अगर किरदार ही एथलीट हो तो बॉडी वैसी रखनी चाहिए, अदरवाइज अगर कोई हाउसवाइफ है तो उसका फिजिक तो कुछ अलग होगा ही, वरना वह कैरेक्टर से मिलता जुलता कैसा लगेगा। अब देखने वाली बात यह है कि ये जो double XL movie आने वाली है ये बेहद ही खूबसूरत मूवी है और हर मतलब जिसे कहते हैं ना कि Body Shaming, बॉडी टाइप, हर चीज को तोड़ती हुई ये मूवी हम सबके बीच आने वाली है। और कैसी होने वाली ये मूवी देखने वाली बात रहेगी, क्योंकि इस पे इतना ज्यादा एक्टिंग पे फोकस किया गया है, इतने ज्यादा इनके कैरेक्टर पे फोकस किया गया है, मतलब अगर इनका ट्रेलर भी आप देख लें तो बिल्कुल बहुत ज्यादा मजेदार होने वाला है। और जब ये मूवी थिएटर्स में आएगी तब ये मूवी इतनी तबाही मचाने वाली है और आप जाके जरूर देखिए और आप बताइए हमें कमेंट कर कर कि आपको इन दोनों में से कौन सी एक्ट्रेस आपकी फेवरेट है। तब तक के लिए मैं आपसे अलविदा लेती हूँ और जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।